हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अभिजीत और आप देख रहे हैं tech guide. दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको 6 से 8 हज़ार के बीच में आने वाले काफी कमाल के स्मार्टफोन्स के बारे में बताऊंगा, जहां पर आपको रैम अच्छा मिलेगा, स्टोरेज अच्छा मिलेगा और लुक वाइज भी फोन काफी तगड़ा रहेगा। इवन बैटरी बैकअप भी आपको बहुत अच्छी मिलेगी। और ये वीडियो बनाने का इंस्पिरेशन दोस्तों मुझे मिला है मेरे घर में जो काम करते हैं वर्कर, तो मैं जब उनसे बात करता हूँ तो मुझे आइडिया मिलता है कि उनको ना छः सात आठ हज़ार के फ़ोन्स चाहिए होते हैं। तो इसी वजह से मैंने सोचा चलो आपको एक हेल्पफुल वीडियो देते हैं, जहां पर आपको मैं अपने तरफ से जो बेस्ट फाइव स्मार्टफोन रहेंगे अंडर एट थाउजेंड उसके बारे में बताऊंगा। तो वीडियो पूरा अंत तक देखिएगा, अच्छा लगेगा तो लाइक कीजिएगा और जिनको भी जरूरत होगी इस वीडियो की शेयर जरूर कीजिएगा। अब देखो, हर वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा बात मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आप इस प्राइस ब्रैकेट में कोई भी फोन खरीदना चाहोगे तो दो कॉम्प्रोमाइज आपको सबसे ज्यादा देखने को मिलेगा, खासकर छह सात हजार के बीच में, कि आपको रैम कम मिलेगा, तो रैम कम मिलेगा तो आप ज्यादा ऐप्स यूज नहीं कर पाओगे, और दूसरा कि प्रोसेसर थोड़ा ना मीडियोकर रहेगा, तो उस लेवल पे आप गेमिंग नहीं कर पाओगे। तो ऐसे में दोस्तों पांच अच्छे अच्छे फोन्स छांटना काफी मुश्किल हो जाता है। वैसे हाँ, वीडियो के लास्ट लास्ट तक आते आते आपके लिए एक बेस्ट फोन तो मैं बता ही दूंगा। तो यहाँ पर दोस्तों लिस्ट में सबसे पहला फोन जो मैंने सजेस्ट किया आपको वो आता है दोस्तों इन्फिनिक्स के तरफ से। लगभग साढ़े छह हज़ार की कीमत में ये फोन आपको देखने को मिलेगा। और इस फोन की खास बात ये रहेगी कि अगर आप सात हज़ार के नीचे कोई भी फोन खरीदना चाहोगे तो आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर नहीं मिलता है, इसमें ये चीज़ देखने को मिलता है। एंड लुक वाइज भी फोन काफ़ी अच्छा लग रहा है, फ्रंट में भी आपको एलईडी फ्लैश देखने को मिलता है। तो कुछ कुछ चीज़ें यहाँ पर अच्छी देखने को मिलेगी। लेकिन हाँ, बात करते हैं इसके फीचर्स के बारे में। तो यहाँ पर आपको मिलता है 6.52 इंचेस का एचडी डिस्प्ले, 8 मेगापिक्सल का पीछे का कैमरा है, 8 मेगापिक्सल फ्रंट में मिलेगा। मीडियाटेक हीलियो A20 का प्रोसेसर है, 5000 एमएएच की बैटरी और 10 वाट का चार्जर आपको बॉक्स के अंदर देखने को मिलता है। तो ये जो फोन है दोस्तों ये लगभग साढ़े छह हजार के हिसाब से काफी ज्यादा वैल्यू फॉर मनी बन जाता है। बहुत सारे फीचर आपको इसमें अच्छे मिलते हैं और अच्छी बात यह है कि आपको यहाँ पर से जियो के तरफ से 550 का कैश भी मिल जाएगा डायरेक्ट आपके बैंक अकाउंट में। तो इफेक्टिवली ये फोन लगभग 6000 का हो जाता है। तो उस हिसाब से दोस्तों ये काफी सही वैल्यू फॉर मनी है। अगर आपको डिटेल में देखना होगा आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं। बट हाँ, अगर आप थोड़ा सा और बड़ा डिस्प्ले चाहते हैं जहां पर दोस्तों आपको बैटरी भी ज्यादा चाहिए और थोड़ा सा प्रोसेसर भी अच्छा, कैमरा भी हल्का सा अच्छा, तो फिर आप इसी का बड़ा भाई खरीद सकते हैं जो कि है इन्फिनिक्स का स्मार्ट 5। अगेन दोस्तों इसके फीचर्स की बात करते हैं तो 6.82 इंचेस का डिस्प्ले मिलेगा, 6000 एमएएच की बैटरी है, G25 का प्रोसेसर है, कैमरा भी थोड़ी सी अपग्रेडेड रहेंगे। और जहां तक रही बात दोस्तों प्राइस की, तो 7200 की कीमत में आपको दो जीबी बत्तीस जीबी का वेरिएंट देखने को मिलता है। तो उस हिसाब से देखा जाए अगर आपको सब कुछ ज्यादा ज्यादा चाहिए तो उसको देख सकते हैं। नेक्स्ट जो फोन है दोस्तों वो आता है रेडमी की तरफ से। अब रेडमी काफी लोगों को पसंद है, तो अगर आपको एक शाओमी का फोन चाहिए तो ये फोन को आप देख सकते हैं। ये है दोस्तों रेडमी का 9A। ऑल्दो ये फोन काफी पुराना हो चुका है, बट हाँ अगर आप 7000 के हिसाब से देखते हैं तो काफी ज्यादा अगेन वैल्यू फॉर मनी बन जाता है। फीचर्स की बात करते हैं तो 6.53 इंचेस का डिस्प्ले मिलेगा, 13 मेगापिक्सल का पीछे का कैमरा है, 5 मेगापिक्सल फ्रंट में मिलेगा, MediaTek Helio G25 का प्रोसेसर है, 5000 mAh की बैटरी आपको देखने को मिल जाती है। और ये जो फोन है दोस्तों ये आपको 6999 की कीमत में मिलेगा दो जीबी बत्तीस जीबी के वेरिएंट के साथ। तो उस हिसाब से देखा जाए एक डिसेंट ऑफरिंग है। अगर आपको एक Xiaomi यानी कि Redmi का फोन चाहिए तो देख सकते हैं। ऑल्दो इसमें आपको फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को नहीं मिलता है। इसी के अलावा दोस्तों अगर आपको मैं इससे थोड़ा सा एक और एडवांस मतलब काइंड ऑफ थोड़ा सा प्रोसेसर अच्छा वाला फोन बताऊं तो आपको Realme की तरफ से मिलता है Realme का C20, जहां पर दोस्तों आपको मिलता है 6.5 इंचेस का डिस्प्ले, साथ ही साथ 8 मेगापिक्सल का रियर कैमरा है, 5 मेगापिक्सल फ्रंट में मिलेगा, G35 का प्रोसेसर है, 5000 mAh की बैटरी मिलती है। तो अगेन 7000 के हिसाब से थोड़ा सा प्रोसेसर इसमें बेहतरीन है। तो ये जो Redmi और मैंने आपको Realme का फ़ोन बताया ये फीचर वाइज काफ़ी हद तक सेम है, लेकिन हाँ किसी में आपको थोड़ा कैमरा अच्छा मिल रहा है, किसी में आपको प्रोसेसर अच्छे मिल रहे हैं। बाकी काफ़ी हद तक आपको ना experience on an average day to day task में अगर आप देखते हैं सिमिलर मिलेंगे, क्योंकि दो जीबी का वेरिएंट है तो वही हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ। दोनों फोन में आपको फिंगरप्रिंट सेंसर नहीं मिलते हैं, तो ये चीज़ थोड़ा देख लेना। वैसे यार Realme की तरफ से एक और ऑफरिंग है जो कि है Realme का Narzo 30A। अभी मैं फिलहाल देख पा रहा हूँ कि 9000 इसका प्राइसिंग है, लेकिन अच्छी बात यह है कि अगर आप इस प्राइस ब्रैकेट में देखते हैं थोड़ा वेट करके, जैसे कि फ्लिपकार्ट का सेल आता है तो जनरली ये फोन आपको 8000 की कीमत में मिलता है। तो अगर आप थोड़ा वेट करके खरीदना चाहते हैं एक पावरफुल स्मार्टफोन जिसमें गेमिंग अच्छा कर पाओ, आपको ओवरऑल क्वालिटी अच्छी मिली, फिंगरप्रिंट सेंसर, ये सब सब कुछ अगर आपको चाहिए एक पावरफुल प्रोसेसर के नाम पे, तो आप Narzo का 30A को देख सकते हैं। ये काफ़ी डिसेंट ऑफरिंग है। ऑल्दो मैं नोटिस कर रहा हूँ कि अभी 9000 इसका प्राइस कर दिया गया है, अगर ये आपको सस्ता में मिल जाता है 8000 की कीमत में तो देख सकते हैं। लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दे रहा हूँ। एंड फाइनली दोस्तों लिस्ट का जो टॉप स्मार्टफोन मैं आपको सजेस्ट कर सकता हूँ वो आता है हमारे देश की तरफ से माइक्रोमैक्स का IN 2B। और ये फोन मुझे पर्सनली यार काफी सही लगा। बहुत सारे रीजन है यहाँ पर कि आपको सबसे ज्यादा रैम, सबसे ज्यादा स्टोरेज इस प्राइस ब्रैकेट में पहली दफा देखने को मिल रहा है। यहाँ पर मैं देख रहा हूँ इसका जो प्राइस है फिलहाल जब मैं ये वीडियो शूट कर रहा हूँ सेवन ट्रिपल नाइन है, four G B sixty four G B के साथ मिलता है। तो अच्छी बात ये रहेगी कि आप मल्टीटास्किंग अच्छे लेवल पे तो कर ही पाओगे, साथ ही साथ दोस्तों स्टोरेज भी आपको काफी तगड़ा देखने को मिलता है। वैसे चलो फीचर्स की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर 6.52 इंचेस का डिस्प्ले मिलेगा, 13 मेगापिक्सल प्लस 2 मेगापिक्सल का पीछे का कैमरा है, 5 मेगापिक्सल फ्रंट में मिलेगा। यहाँ पर से यूनिसॉक का प्रोसेसर देखने को मिलता है, 5000 mAh की बैटरी, 10 वाट का सपोर्ट मिलता है। एंड प्राइस की बात करते हैं तो four G B sixty four G B के साथ सेवन ट्रिपल नाइन में ये आपको देखने को मिलेगा। तो ये सारी चीजों को ध्यान में रखते हुए दोस्तों 8000 डेफिनेटली ये जस्टिफाई करता है, क्योंकि फिंगरप्रिंट सेंसर है, यहाँ पर से आपको बाकी सारी चीज भी अच्छे देखने को मिलते हैं। एंड माइक्रोमैक्स है तो आपको क्लीन एक्सपीरियंस मिलेगा, क्योंकि बहुत सारे फोन्स जो मैंने आपको बताया उसमें आपको कस्टम यूआई देखने को मिलेगा, तो उसमें थोड़े मोड़े एड्स के पंगे हैं, बट यहाँ पर आपको पूरी तरीके से ये क्लीन एक्सपीरियंस देता है। और क्लीन होने की वजह से अगेन बैटरी बैकअप अच्छा हो जाता है, यूज़ करने का एक्सपीरियंस और अच्छा हो जाता है। तो इस वजह से मैं ये फ़ोन को आपको आठ हज़ार के हिसाब से सजेस्ट कर सकता हूँ। तो मैंने यहाँ पर से दोस्तों आपको टोटल फाइव स्मार्टफोन्स बताएं जो कि आपको अंडर 8000 में मिलते हैं। सारे के BEST BUY LINK मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हैं, अगर आप इंटरेस्टेड हैं जा करके जरूर देखिएगा। बाकी मैं आपसे जानना चाहूंगा कि अगर आप होते तो कौन सा फोन खरीदते, हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। और वीडियो अच्छा लगा होगा लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल पर नहीं होंगे सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन भी प्रेस कर लीजिएगा। तो मैं हूं आपका दोस्त अभिजीत, मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks a lot for watching.